यह है आपका अपना चैनल my portal. पढ़ना लिखना अभियान अंतर्गत साक्षरता मूल्यांकन परीक्षा 26 मार्च को आयोजित की गई थी और इसमें ऑनलाइन ऐप के माध्यम से बहुत सारी कार्रवाई की गई थी। इस परीक्षा से संबंधित परीक्षा मूल्यांकन प्रपत्र दो भरने के लिए आया है। ये मूल्यांकन प्रपत्र बहुत आवश्यक है कि अच्छी तरह से भरा जाए, जिससे जितने भी असाक्षर साथियों ने परीक्षा दी है उनकी सही सही जानकारी पोर्टल पर अपडेट हो पाए और उन्हें आगे आने वाले कार्यक्रम में सम्मिलित भी किया जा सके। इस मूल्यांकन प्रपत्र दो को कैसे सही भरेंगे, आइए आज की वीडियो में हम आपको बताते हैं। लेकिन जब तक हम वीडियो दिखाने की तैयारी करते हैं, आपसे अनुरोध है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन दबा दें। जैसा कि हम सभी जानते हैं, पढ़ना लिखना अभियान के अंतर्गत जो परीक्षा आयोजित की गई थी वो की गई थी 26 मार्च को और इसके अंतर्गत registration cum award sheet of learner under Padhna Likhna Abhiyan of N L M A NOIS basic literacy assessment test और प्रमोशन पॉलिसी के अंतर्गत एक एक्सेल सीट हम सबको प्राप्त हुई है, जिसे बहुत सावधानीपूर्वक भरना भी है। चलिए क्रम से देखते हैं ये पूरी सीट कैसी है और इसमें किस किस कॉलम में क्या-क्या जानकारी भरना है और किस तरह से इस जानकारी को हमें सही भरना है। और अगर आपके पास ये सीट अवेलेबल नहीं है तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से उसको डाउनलोड कर लीजिए। इसमें बस ध्यान ये देना है कि पूरी सीट इंग्लिश लैंग्वेज में ही भरी जाना है। सीट के पहले कॉलम कुछ इस तरह से हैं: serial number, name of state, name of learners, father, husband name और मदर नेम। एग्जाम्पल के तौर पर हम लिखते हैं, जैसे पहले कॉलम में नेम ऑफ स्टेट है, आप अपने स्टेट का नाम लिख दीजिए, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश या जो भी स्टेट है आप उसको भर दीजिए। नेम ऑफ लर्नर्स, उस असाक्षर व्यक्ति का नाम जिसने ये परीक्षा दी, पिता का नाम लिखना है या हस्बैंड का नाम लिखना है और इसके बाद उसकी मदर का नाम लिखना है। और चलते हैं अगले कॉलम में। थोड़ा सा ये कॉलम बहुत ध्यान से भरने की आवश्यकता है। इसमें आपसे पूछा गया है state code, district code, block code, village oblique ward code, school code और सबसे आखिरी में पूछा है serial number of learner in the list of village oblique ward. अब यहाँ पर हम आपको बता देते हैं, इतने सारे कोड लिखे हैं, इसमें आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। आप जिस भी ग्राम में ये परीक्षा दे रहे हैं या जिस भी ग्राम से आपने इस परीक्षा केंद्र से परीक्षा दी है या जानकारी भर रहे हैं, उस शाला का आप डाइस कोड प्राप्त कर लें। उदाहरण के तौर पर हमने एक डाइस कोड स्क्रीन पर लिखा है, आप उसको देख सकते हैं। अब ये जो डाइस कोड है वो टोटल 11 डिजिट का होता है, 11 नंबर का होता है। इसके पहले दो अंक राज्य को दर्शाते हैं, उसके बाद दो अंक ज़िले को दर्शाते हैं। इसके बाद के दो अंक ब्लॉक के और फिर तीन अंक गांव या उस शहर को दिखाते हैं और अंत के दो अंक विद्यालय को दर्शाते हैं। इसको देखकर आप अपने डाइस कोड के अनुसार इस सीट को भर दीजिए। और अब जो लास्ट वाला कॉलम है, serial number of learner in the list of village of oblique ward. अब इसको भी आप बहुत ध्यान से देख लीजिए। आपके उस ग्राम में या उस वार्ड में एक सूची तैयार हुई होगी लर्नर्स की। उस सूची में जो भी क्रम संबंधित आस अक्षर का आया होगा उस आस अक्षर का यहाँ पर क्रम लिखना है। मान लीजिए कोई आस अक्षर दसवें नंबर पर दर्ज है तो आपको कुछ इस तरह से लिखना है ज़ीरो वन ज़ीरो। यहाँ पर लिखा हुआ है mode of assessment, write yes, और नीचे लिखा है इसके पार्ट्स हैं असेसमेंट टेस्ट का और प्रमोशन पॉलिसी का। अब आप यहाँ देखेंगे ऊपर लिखा हुआ है राइट वाई, मतलब यहाँ पर आपको सिर्फ उत्तर देना है वाई और एन में। यहाँ पर समझने की बात यह है कि आपको यहाँ पर ना तो वाई ई एस लिखना है और ना ही हाँ लिखना है। अगर आपका उत्तर हाँ है तो आपको वाई लिखना है और अगर आपका उत्तर ना है तो आपको एन लिखना है। इस स्क्रीन में लिखा हुआ है मेरिट, इसके लिए आपको यस और नो में उत्तर देना है। एज लिखा हुआ है इन ईयर में, जेंडर इसके लिए भी कोड दिए हुए हैं और दिव्यांग इसके लिए भी कोड दिए हुए हैं। अगर व्यक्ति मैरिड है तो आपको वाई लिखना है और अगर मैरिड नहीं है तो एन लिखना है। एज वर्ष में पूछी गई है। इसके बाद जेंडर का कॉलम है, मेल के लिए आप एम यूज़ करेंगे, फीमेल के लिए एफ यूज़ करेंगे। दिव्यांगजन वही कोडिंग वाई और एन। इसके बाद एड्रेस ऑफ लर्नर, यहाँ पर एड्रेस की तीन कॉलम दिए हुए हैं, फिर डिस्ट्रिक्ट दिया हुआ है, फिर स्टेट दिया हुआ है, फिर पिन कोड दिया हुआ है। एड्रेस की तीन कॉलम देने का सिर्फ इतना ही तात्पर्य है कि उस एड्रेस तक पहुंचा जा सके। जैसे किसी विलेज में है तो आप उसको विलेज का एड्रेस लिखें, फिर उसका ब्लॉक लिख लें, ताकि एक ही नाम के अलग-अलग गांव होने पर कन्फ्यूजन की स्थिति ना बने। इसके बाद डिस्ट्रिक्ट, आप अपने ज़िले का नाम लिख देंगे, स्टेट, स्टेट का नाम लिख देंगे और उसमें अंत में पिन कोड का जो ऑप्शन है हम उसका पिन कोड भर देंगे। इसके बाद मोबाइल नंबर, आधार नंबर और कैटेगरी का कॉलम है। इसके बाद name and address of school under which assessment conducted, यहाँ पर वही जानकारी फिर से देना है एड्रेस के बारे में, लेकिन फ़र्क इतना है कि वहाँ पर हमने लर्नर की जानकारी पूछी थी और यहाँ पर हम उस स्कूल की जानकारी पूछ रहे हैं जहाँ पर यह असेसमेंट हुआ है। और यहाँ पर जैसे कॉलम दिए हुए हैं नेम ऑफ स्कूल, आप स्कूल का नाम भर दीजिए। एड्रेस लाइन वन, अगर कोई एड्रेस है स्कूल का तो आप उसको भर दीजिए। एड्रेस लाइन टू में अगर कोई लैंडमार्क है तो उसको लिख दीजिए। एड्रेस थ्री में ब्लॉक का नाम लिख दीजिए। इसके बाद डिस्ट्रिक्ट में आपके ज़िले का नाम आ जाएगा, स्टेट में स्टेट का नाम आ जाएगा और पिन कोड में पिन कोड लिख जाएगा। इसके बाद सेंटर कोड, और डेट ऑफ असेसमेंट, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट दोनों कॉलम है। आपको सेंटर कोड पता ही होगा, आप उसको भर दीजिए। और डेट ऑफ असेसमेंट भी आपको पता होंगी, 26 मार्च को हुआ था, आप उसको भर दीजिए। यहाँ पर आपको ध्यान देने की ज़रूरत ये है, ये सारी डेट की entry D D M M Y Y Y. D D का मतलब होता है डे, एम एम का मतलब मंथ और ईयर वाई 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 यानी कि और ईयर के चार अंकों का यूज़ करना है। तो इस तरह से जो डेट आप नीचे भरेंगे वो डेट इस तरह से आएगी कि twenty six oblique zero three oblique two zero double two. अब यहाँ पर जो कॉलम दिए हैं वो इस तरह से हैं, मार्क रीडिंग के आउट ऑफ फिफ्टी, फिर मार्क राइटिंग के आउट ऑफ फिफ्टी और मार्क न्यूमरेसी के आउट ऑफ फिफ्टीन और फिर इसके बाद total mark out of one fifty लिखना है। अब इसमें जो भी आप कॉलम भरेंगे वो अपने रिकॉर्ड और उत्तर पुस्तिका के हिसाब से लिखेंगे। इसके बाद ग्रेड और रिजल्ट का कॉलम है, उसका क्या ग्रेड प्राप्त हुआ, जो भी निर्देश हैं उसके अनुसार उसका ग्रेड निकालना है और क्या रिजल्ट तैयार हुआ आपको वो रिजल्ट नीचे भर देना है। और इन्हीं कॉलम के साथ ये सारी जानकारी आप अच्छी तरह से भर लीजिए। कॉलम में जितने भी विवरण हैं उनके आप कोड का यूज़ करिए, अपनी तरफ से नए वर्ड बिल्कुल ना भरें, ताकि जब भी डेटा डेटाबेस में मर्ज हो कहीं भी किसी भी व्यक्ति का, किसी भी साथी का नाम मर्ज होने से रह न जाए। तो ये तो थी जानकारी इस सीट को भरने की। मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग, धन्यवाद।